Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. In this video we will discuss about the arterial supply of viscera of the abdomen. Viscera of abdomen are divided into mainly three parts on the on the basis of development. Development की बेस पे थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड हैं, जिसको हम कहते हैं फोरगट, मिडगट और हाइंडगट। अब इन तीनों रीजन्स की को अलग अलग आर्टरी सप्लाई कर रही है और वो जो है एब्डोमिनल एओर्टा से ओरिजिनेट कर रही है। सबसे पहले आते हैं फोरगट। फोरगट में कौन कौन सी चीज़ें हमारे पास आती हैं? फोरगट में हमारे पास lower one third of oesophagus, ये आ गया lower one third of oesophagus, यहाँ आपको शो हो रहा है। उसके बाद ये स्टोमक आ गया और उसके बाद ड्यूडिनम का कुछ पोर्शन आ गया। और इसको जो आर्टरी सप्लाई कर रही है वो है सीलिक आर्टरी। ये यहाँ पे हम देखें ये coelic trunk लिखा हुआ है, ये इसको सारे को सप्लाई करेगी फोरगट को। इसी तरह आगे चलते हैं मिडगट में। मिडगट को जो सप्लाई कर रही है आर्टरी वो है superior mesenteric artery, ये यहाँ से ओरिजिनेट कर रही है। और इसी तरह जब आ जाते हैं हाइंडगट पे, हाइंडगट को जो आर्टरी सप्लाई कर रही है वो यहाँ से ये ओरिजिनेट कर रही है इन इंफीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी। अब वन बाय वन हम इनको डिस्कस करते हैं डिटेल से। सबसे पहले आते हैं coelic trunk पे। अब ये coelic trunk है, ये एब्डोमिनल एओर्टा जब शुरू होता है वहाँ से उसके कुछ सेंटीमीटर नीचे से coelic trunk यहाँ से ओरिजिनेट करता है और ये मेनली थ्री ब्रांचेस देता है। अब थ्री ब्रांचेस कौन कौन सी है? फर्स्ट ब्रांच पे हम आते हैं, ये है लेफ़्ट गैस्ट्रिक आर्टरी, ये लेफ़्ट साइड पे ये देता है coelic trunk. Coelic trunk से लेफ़्ट गैस्ट्रिक आर्टरी निकली और ये cardiac end of the stomach, stomach के दो दो एंड्स होते हैं, ये कार्डिक एंड और ये पाइलोरिक एंड। अब ये कार्डिक एंड ऑफ स्टोमक की तरफ जाता है और ऊपर जाके ये oesophageal arteries, small oesophageal arteries दे देता है और इसके साथ ही ये जो है लेफ़्ट गैस्ट्रिक आर्टरी नीचे की तरफ, यहाँ से ये देखें, यहाँ से एक ब्रांच इसके ऊपर जा रही है और एक ही इस तरह नीचे की तरफ आ रही है। नीचे की तरफ जो आएगी वो राइट गैस्ट्रिक आर्टरी के साथ एनास्टोमोस करेगी। ये राइट गैस्ट्रिक आर्टरी जो कि कॉमन हिपैटिक आर्टरी का पार्ट है। ये फर्स्ट पार्ट हो गया coelic trunk का। उसके बाद सेकंड पार्ट जो है सीलिक सेकंड ब्रांच जो coelic trunk की है वो है कॉमन हिपैटिक आर्टरी। ये राइट साइड पे ओरिजिनेट करती है, राइट साइड की तरफ मूव करती हुई ये आगे थोड़ा सा आगे जाके ये यहाँ पे देती है पहले राइट गैस्ट्रिक आर्टरी, जो राइट गैस्ट्रिक आर्टरी ये जो लेसर कर्वेचर ऑफ स्टमक की, की तरफ जाएगी और साथ ही ऊपर जाके लेफ़्ट हिपैटिक जो है लेफ़्ट गैस्ट्रिक आर्टरी के साथ एनास्टोमोस कर जाएगी। उसके बाद जब आगे common hepatic artery further run करेगी राइट साइड पे, तो आगे जाके दो ब्रांचेस में डिवाइड हो जाएगी। एक होगी हेपेटिक आर्टरी प्रॉपर और दूसरी होगी गैस्ट्रोड्यूडिनल आर्टरी। अब जो हेपेटिक आर्टरी प्रॉपर है वो जाके फर्दर आगे टू पार्ट्स में डिवाइड होगी, लेफ्ट हेपेटिक आर्टरी और राइट हेपेटिक आर्टरी। अब जो राइट हेपेटिक आर्टरी है उससे सिस्टिक आर्टरी भी ओरिजिनेट करेगी, सिस्टिक आर्टरी गाल ब्लैडर को सप्लाई करेगी। अब ये और राइट और लेफ्ट हेपेटिक आर्टरी दोनों liver को अच्छी तरह सप्लाई कर देंगी और राइट और लेफ्ट लोब ऑफ liver को करस्पॉन्डिंगली। उसके बाद अब आते हैं गैस्ट्रो ड्यूडिनल आर्टरी। जब गैस्ट्रो ड्यूडिनल आर्टरी आई, ये नीचे होती हुई यहाँ से इसने फर्दर एक आर्टरी देनी है हमारे पास। अब इसने जो गैस्ट्रोड्यूडिनल आर्टरी ने एक तो मेन बड़ी ब्रांच देनी है जिसको हम कह रहे हैं राइट गैस्ट्रोमेंटल आर्टरी, ये जो स्टोमक के ग्रेटर कर्वेचर की तरफ रन कर रही है, और एक साथ ही स्मॉल ब्रांच दे रही है जिसको हम कह रहे हैं सुप्रा ड्यूडिनल आर्टरी। कुछ बुक्स इसको सुपीरियर पेंक्रियाटो पेंक्रियाटिको ड्यूडिनल आर्टरी भी कहते हैं, जो pancreas और ड्यूडिनम को सप्लाई करेगी, ड्यूडिनम को कुछ पोर्शन और pancreas को। ये हो गई इसकी coelic trunk की सेकंड ब्रांच जिसको हमने कहा था कॉमन हिपैटिक आर्टरी। अब आ जाते हैं coelic trunk की third third branch. Third branch जो है उसका नाम है सप्लीनिक आर्टरी। ये ऊपर लिखा हुआ splenic artery. Splenic artery stomach की बैक साइड से होती हुई ये वेवी पैटर्न में रन करती है और ये आके सप्लीन को सप्लाई करती है। सप्लीन को सप्लाई करने से पहले ये एक नीचे की तरफ ब्रांच देती है तो जिसका नाम है लेफ्ट गैस्ट्रोओमेंटल आर्टरी, जो स्टमक के ग्रेटर कर्वेचर की तरफ के साथ साथ रन करती हुई गैस्ट्रो राइट गैस्ट्रोमेंटल आर्टरी के साथ एनास्टोमोस कर जाती है। लेफ्ट गैस्ट्रोमेंटल और राइट गैस्ट्रोमेंटल ये दोनों आर्टरी आपस में एनास्टोमोस कर जाती हैं। और इसी तरह जहाँ पे सप्लीन को सप्लाई करने से पहले ये ऊपर की तरफ कुछ ब्रांचेज देती है जिसको हम कह रहे हैं शॉर्ट गैस्ट्रिक आर्टरी। ये शॉर्ट गैस्ट्रिक आर्टरीज स्टमक के फंडस की तरफ मूव करती हैं और वहाँ पे फंडस को सप्लाई करती हैं। इसके साथ ही ये जब ऊपर जाके पीछे लेफ़्ट गैस्ट्रिक आर्टरी के साथ एनास्टोमोस कर रही हैं, लेफ़्ट गैस्ट्रिक आर्टरी के साथ एनास्टोमोस करके ये सारे एरिया को सप्लाई कर रहे हैं और कुछ ब्रांचेस सप्लीन के अंदर चली जाएंगी और सप्लीन को सप्लाई करेंगे। अब एक बार ये इधर क्वेश्चन आ जाता है अक्सर कि ये सप्लीनिक आर्टरी का पैटर्न जो है वेवी क्यों है, तो इसका जो कंसेप्चुअल जवाब ये है कि ना इसका वेवी पैटर्न इसलिए है कि स्टोमक के अंदर फूड ने इकट्ठा होना होता है, इसलिए स्टोमक का साइज़ वेरी करता है। कभी स्टोमक का साइज़ छोटा हो जाता है, कभी बड़ा। इसकी वजह से अगर ये आर्टरी का साइज़ फिक्स होता तो उसकी वजह से जब स्टोमक का साइज़ बड़ा होना होता तो ये आर्टरी रप्चर होने का ख़तरा है या उसके ऊपर प्रेशर ज़्यादा पड़ेगा। इसलिए इसका पैटर्न वे भी अल्लाह पाक ने बनाया कि जब भी प्रेशर स्टमक का साइज़ बड़ा हो तब भी ब्लड की सप्लाई में कोई फ़र्क ना आए। उसके बाद हम नेक्स्ट चलते हैं जो सेकंड इसकी मेन ब्रांच है एब्डोमिनल विसरा की, जो एब्डोमिनल ट्रंक से ओरिजिनेट कर रही है, वो है superior mesenteric artery. ये superior mesenteric artery जहाँ पे coelic trunk ओरिजिनेट कर रहा है उसके कुछ सेंटीमीटर नीचे आते हैं। यहाँ स्टमक का यहाँ हम देख रहे हैं पाइलोरिक एंड, उसके थोड़ा सा नीचे आके ये superior mesenteric artery originate कर रही है। अब ये एक तो बड़ी आर्टरी है, जिस तरह हमने देखा coelic trunk एक छोटा ट्रंक था, superior mesenteric artery एक उसकी कंपैरेटिवली थोड़ी बड़ी बड़ी आर्टरी। अब superior mesenteric trunk ने मिड गट को सप्लाई करना है। अब मिड गट का पोर्शन कहाँ से कहाँ तक होता है? Distal part of the jejunum, ये distal part of the jejunum हो गया, duodenum, distal part of duodenum, और इसके साथ यहाँ से आगे जुजिनम और इसके साथ इलियम, ये सारा इधर पोर्शन पड़ा होगा उसे हम इलियम कहेंगे। इलियम के बाद से सीकम, ये आ गया सीकम, और उसके बाद असेंडिंग कोलॉन, ट्रांसवर्स कोलॉन का हाफ पोर्शन, और इसके साथ ही ये नीचे अपेंडिक्स आपको शो हो रहा है, इसको भी इसी आर्टरी ने सप्लाई करना है। अब ये आर्टरी सप्लाई कैसे करेगी कितने सारे पोर्शन को, उसके लिए हम इसको ब्रांचेज में डिवाइड कर लेते हैं। यहाँ superior mesenteric artery originate हुई, इसने साथ ही ओरिजिनेट हो, होते ही इंफीरियर पेंक्रियाटो पेंक्रियाटिको ड्यूडिनल आर्टरी दे दी। अब ये पेंक्रियाटिको ड्यूडिनल आर्टरी नाम से जाहिर हो रहा है कि इसने pancreas को और ड्यूडिनम को सप्लाई करना है। अब इस इंफीरियर पेंक्रियाटिको ड्यूडिनल आर्टरी ये फर्दर दो ब्रांचेज में डिवाइड हो गई, जिस एक का नाम है एंटीरियर पेंक्रियाटिको ड्यूडिनल आर्टरी और दूसरा पोस्टीरियर पेंक्रियाटिको ड्यूडिनल आर्टरी। ये आर्टरीज अपने नाम से ही बता रही हैं कि हमने किस किस पोर्शन को सप्लाई करना है। उसके बाद थोड़ा और नीचे आते हैं तो यहाँ पे हमारे पास एक सेकंड आर्टरी आ गई, मिडल कोलिक आर्टरी। ये मिडल कोलिक आर्टरी ये आपको शो हो रही है, ये right side of the superior mesenteric artery से ओरिजिनेट करती है, और ये मिडल कोलिक आर्टरी यहाँ पे आके फर्दर दो ब्रांचेज में, राइट और लेफ्ट ब्रांचेज में डिवाइड हो जाती है और ये कोलोन को सप्लाई करती है। और उसके बाद नेक्स्ट जो ब्रांच आ जाती है वो है right colic artery. Right colic artery भी मिडल कोलिक आर्टरी के निकलने के थोड़ी सी देर बाद नीचे जाके ओरिजिनेट होती है और ये जाए ये भी राइट साइड पे रन करती है, राइट साइड पे आके ये कोलोन को सप्लाई करती है।
उसके बाद आ जाते हैं ileo third branch ileocolic artery. अब ये इलियोकोलिक आर्टरी जो है ये भी इसके थोड़ा ये मतलब इसको हम कह लें कि अगर superior mesenteric artery की को एंड में टर्मिनेशन जहाँ पे हो रही है वही इलियोकोलिक आर्टरी समझ लें, या इसको ब्रांच भी कंसीडर कर सकते हैं। अब ये इलियोकोलिक आर्टरी जो है ये आके फर्दर एक असेंडिंग और दूसरी डिसेंडिंग ब्रांच में डिवाइड हो गई। अब ये डिसेंडिंग ब्रांच है, ये ब्रांच इसका काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो ये एनास्टोमोस करेगी the terminal branch of the superior mesenteric artery. Superior mesenteric artery की टर्मिनल ब्रांच ये आ रही है, इसके साथ ये एनास्टोमोस करेगी। उसके साथ ही ये असेंडिंग और डिसेंडिंग ब्रांच मैं पहले बताया डिवाइड हुई। अभी डिसेंडिंग ब्रांच जो इसने जो है टर्मिनल ब्रांच के साथ एनास्टोमोस कर लिया और असेंडिंग ब्रांच ने ऊपर राइट कोलिक आर्टरी के साथ एनास्टोमोस कर लिया। अब फर्दर जो इलियोकोलिक आर्टरी की डिसेंडिंग ब्रांच आ रही थी, अब डिसेंडिंग ब्रांच ने फर्दर एंटीरियर और पोस्टीरियर सीकल ब्रांचेस दी। ये एंटीरियर सीकल आ गई और इसी तरह ये पीछे नज़र आ रही है थोड़ी सी पोस्टीरियर सीकल। इसने इन दोनों ने सीकम को सप्लाई किया और जो पोस्टीरियर सीकल आर्टरी है उसने फर्दर नीचे आके एक ये आर्टरी दी अपेंडिकुलर आर्टरी, जिसने हमारे पास अपेंडिक्स को सप्लाई कर दिया। ये इसकी शॉर्ट सी डिस्क्रिप्शन होगी। अब इसमें आ जाते हैं एक और चीज़ की तरफ। अभी तक जो हमने की है वो इस पे superior mesenteric artery के राइट से सारी ब्रांचेज ओरिजिनेट की, की हैं। उसके बाद जब अब हम देखें इसके लेफ़्ट की तरफ, लेफ़्ट की तरफ ये काफ़ी सारी हमारी हमें ब्रांचेज ओरिजिनेट होती हुई दिखाई दे रही हैं। ये 12 टू 15 ही नंबर होती हैं और इनका नाम है ज्यूजिनल एंड इलियल ब्रांचेज, क्योंकि यहाँ पे ज्यूजिनम पड़ा होगा आपको पता है सारे ज्यूजिनम और साथ ही इलियम। अब इनको भी सप्लाई करना है, इनके लिए ये सारी 12 टू 15 ब्रांचेज निकलती हैं superior mesenteric artery से, क्योंकि ये भी सारा मिडगट का पोर्शन है, इस सबको भी superior mesenteric artery ने सप्लाई करना है। अब इसका कुछ पैटर्न कुछ इस तरह होता है कि एक आर्टरी यहाँ से निकली, एक आर्टरी निकल के दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है। अब ये दो पार्ट्स फर्दर आगे जाके एनास्टोमोस करते हैं, या उस साथ वाली, मिसाल के तौर पे एक इधर से निकली, एक साथ से निकली। अब इन दोनों के दो दो पार्ट्स हो गए, उन्होंने आपस में एनास्टोमोस किया, फिर उन दोनों ने मिल के फिर आगे एनास्टोमोस करके फर्दर ना एक नेटवर्क मैश वर्क सा बना लेते हैं, उसको हम कहते हैं आर्केड्स। अब उन आर्केड्स के बाद आगे जाके वहाँ से ब्रांचेस निकलती हैं जो ज्यूजिनम और इलियम को सप्लाई करती हैं, जिसे हम कहते हैं वाजा रक्टा स्ट्रेट आर्टरीज। अब इसका ब्रीफ से मैंने कंसेप्ट दे दिया, बाकी इसको फर्दर डायग्राम्स देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा।
और इसी तरह ये सारी ड्यूडिनम, जूजिनम और इलियम को सप्लाई कर देते हैं। अब आ जाते हैं थर्ड ब्रांच की तरफ। थर्ड आर्टरी जो हमारे पास है वो इंफीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी, ये हमारे पास इंफीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी आ गई। इसकी जो फर्दर आगे हम ब्रांचेस डिस्कस करेंगे। अब इंफीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी ओरिजिनेट कहाँ से करती है, सबसे पहले ये क्वेश्चन आता है। अब जहाँ पे एब्डोमिनल एओर्टा की बाइफर्केशन हो रही है, यहाँ पे हम देख रहे हैं टू पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है, इसके थोड़ा सा कुछ सेंटीमीटर ऊपर, टू टू थ्री सेंटीमीटर ऊपर वहाँ से ये इंफीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी ओरिजिनेट कर रही है। अब ओरिजिनेट करके ये आगे फर्दर टू पार्ट्स में डिवाइड होती है, एक लेफ्ट कोलिक आर्टरी, दूसरा सिग्मॉइड आर्टरी, और तीसरा भी हम इसकी ब्रांच कह सकते हैं वो इस तरह कि वो आगे फर्दर कंटिन्यू कर जाती है सुपीरियर रेक्टल आर्टरी के तौर पे, इसको भी हम ब्रांच कंसीडर कर सकते हैं। कुछ बुक्स ने थ्री ब्रांचेस लिखा है, कुछ ने टू लिखा है, तो इसको हम ब्रांच कह भी दें तो कोई मसला नहीं। अब सबसे ऊपर आ जाती है लेफ़्ट साइड की, आ, मतलब इंफीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी जहाँ से ओरिजिनेट करी, उसके बाद लेफ्ट, उसके लेफ्ट साइड से एक आर्टरी निकली जिसका नाम है right colic, left colic artery. हमने उधर पढ़ा था राइट कोलिक आर्टरी, ये असेंडिंग कोलॉन को सप्लाई कर रही थी, और इसी तरह लेफ्ट कोलिक आर्टरी जो है ये डिसेंडिंग कोलॉन, यहाँ से डिसेंडिंग कोलॉन और इसके बाद कुछ जो पोर्शन ट्रांसवर्स कोलॉन का बच गया था जिसको superior mesenteric आर्टरी ने सप्लाई नहीं किया, तो उसको सप्लाई करेगी लेफ्ट कोलिक आर्टरी। आगे आगे टू पार्ट्स में डिवाइड हुई, एक ब्रांच ऊपर चली गई और एक ब्रांच नीचे। ऊपर वाली ने ट्रांसवर्स कोलॉन को और कुछ half of the descending colon को सप्लाई किया। उसी तरह इंफीरियर ब्रांच ने half of the descending colon और द और नीचे आके एनास्टोमोस कर गई सिग्माइड आर्टरी के साथ। सिग्माइड आर्टरीज टू और थ्री नंबर इन नंबर होती हैं और ये सिग्माइड कोलॉन को सप्लाई करती हैं। ये सारी सिग्माइड आर्टरीज हो गई। उसके बाद नीचे आते हैं फर्दर एक और आर्टरी बन जाती है जिसका नाम है superior rectal artery. Superior rectal artery ये सप्लाई करेगी rectum, upper half of the rectum और एनास्टोमोस करेगी, upper half of the rectum को सप्लाई कर रही है और एनास्टोमोस करेगी मिडल रेक्टल और inferior rectal artery. In middle rectal और इंफीरियर रेक्टल आर्टरी हम पेल्विस में डिस्कस करेंगे, उनके साथ ये एनास्टोमोस करेगी। ये हो गई हमारी सारी blood supply of the viscera of abdomen. हाँ, एक आर्टरी इधर रहेगी मार्जिनल आर्टरी। अब ये मार्जिनल आर्टरी जो है ये काफ़ी सारी आर्टरीज के एनास्टोमोसिस से मिलके बनती है। काफ़ी सारी आर्टरीज एनास्टोमोस करती हैं और जी सारी इस रीजन में जितनी भी आपको नज़र आ रही हैं। अब वो इस तरह की ये सारी मार्जिनल आर्टरी सारी एनास्टोमोस करके एक बड़ी सारी आर्टरी बना रहे हैं। अब उस आर्टरी से ही सारी शॉर्ट ब्रांचेस निकलती हैं जो फर्दर कोलोन को सप्लाई कर रही हैं और दूसरे एरियाज़ को सप्लाई कर रही हैं।
ये हमारे पास हो गई blood supply of viscera of abdomen. इसमें अगर कोई चीज़ समझ नहीं आई, कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching.